नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। और हम लोग इकोनॉमी के क्लासेस के ऊपर बात कर रहे हैं, यानी कि हम लोग अर्थव्यवस्था के ऊपर बात कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा, इससे पहले वाले क्लासेस में हमने बात किया था किसके बारे में, ग्रोथ यानी कि वृद्धि के बारे में बात किया था और डेवलपमेंट यानी कि विकास के बारे में बात किया था। ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में बात किया था, वृद्धि और विकास के बारे में हम लोगों ने बात किया था। ये बात आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। हमने आपको बताया था कि ग्रोथ जो है ना वो क्या होता है, आ, सिंगल डायमेंशनल होता है, जबकि डेवलपमेंट क्या होता है, मल्टी डायमेंशनल होता है। हमने ग्रोथ में कहा था कि मान के चलो कि अगर किसी देश के जीडीपी में पाँच परसेंट का बढ़ोतरी हुई तो ये ग्रोथ हुआ, विकास नहीं हुआ। क्योंकि विकास होने के लिए अगर क्या उस देश में रोड का भी उसी तरीके से वृद्धि हुआ, जिस रोड का भी उस उतना ही डेवलपमेंट हुआ जितना कि ग्रोथ हुआ, या, या गरीबी उसी तरीके से कम हुई, या स्कूल उसी तरीके से बने, या हॉस्पिटल का निर्माण हुआ, या फिर एयरपोर्ट और रेलवे का विस्तार हुआ, या फिर आ, क्या बोलते हैं महिलाओं को लेकर के काम किया गया, बच्चों को लेकर के काम किया गया। तो इन सब चीज़ों के बारे में जब बात करना शुरू करते हैं तो वो डेवलपमेंट हो जाता है, जो कि कल हम लोगों ने इसके ऊपर बात किया था। तो हमने कल कहा था कि डेवलपमेंट में हमने आपको एचडीआई कल बता दिया था, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसके तीन इंडेक्सेस थे, ठीक है ना, जिसमें हम लोग स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं, शिक्षा एजुकेशन के बारे में बात करते हैं, और तीसरा हम लोग बात करते हैं प्रति व्यक्ति आय यानी पर कैपिटा इनकम की बात करते हैं, इसमें जीवन स्तर की बात किया जाता है एचडीआई में। और ये हमने आपको बताया भी था कि इसको रिलीज कौन करता है, यूएनडीपी, और भारत का एक सौ इकतीसवां स्थान है, ये बात बताया। इसमें और भी मापक होते हैं, इसमें और भी मापक होते हैं, जैसे एक होता है MPI, multi dimensional poverty index, ये भी एक मापक होता है। तो इसको हम लोग पॉवर्टी के साथ पढ़ लेंगे, ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे पॉवर्टी के साथ। उसके बाद जेंडर गैप इंडेक्स भी होता है, जेंडर गैप इंडेक्स होता है, खुशहाली रिपोर्ट होते हैं, ठीक है, और भी इसमें भूख सूचकांक होता है, जैसे भूख सूचकांक में भारत का जो स्थान है वो एक सौ एकवां है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसको आप थोड़ा सा अच्छे से ध्यान में रखिएगा डेवलपमेंट के मापक में। एमपीआई के बारे में बात करेंगे और भी जो मापक है उसके बारे में बात कर लेंगे। जब ग्रोथ के बारे में बात करते हैं और ग्रोथ के मापक को देखते हैं तो हमें जीडीपी सबसे पहले समझ में आता है, हमें GNP भी समझ में आता है, हमें NNP या NDP भी समझ में आता है, हमें NNP भी समझ में आता है, ठीक है। और ये सारे हम नेशनल इनकम के अंतर्गत पढ़ते हैं, एनआई के अंतर्गत पढ़ते हैं, नेशनल इनकम के अंतर्गत। तो आज हम लोग इसी को पढ़ने वाले हैं, नेशनल इनकम का जो ग्रोथ का मापक है। पर कैपिटा इनकम भी हम इसमें लिख देंगे, पर कैपिटा इनकम, इसके अंतर्गत हम काम कर लेंगे पर कैपिटा इनकम को भी। तो थोड़ा सा हम लोग एनआई यानी कि नेशनल इनकम को एक बार देख ले और इसके मापक यानी जीडीपी, जी GNP वगैरह को हम लोग एक बार देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। ध्यान में आप रखिएगा अच्छे तरीके से। और एक बात याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आए हैं इसलिए हमने यहाँ पे बात करा अब नेशनल इनकम को लेकर के, ठीक है। चलिए तो नेशनल इनकम को लेकर के हम लोग बात करते हैं। ध्यान रखिएगा मैं इस सबको मिटाता हूं क्योंकि कल इसके ऊपर बात कर चुके हैं, इसको आप लिखिएगा तो लिख सकते हैं, नहीं तो हमारा टॉपिक आज का है क्या, नेशनल इनकम। तो यहाँ पे लिख देता हूं मैं नेशनल इनकम, ठीक है। ध्यान रखिएगा सब कुछ लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, पीडीएफ वगैरह में भी मिल जाएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल भी, राष्ट्रीय आय कहलाता है हिंदी में, बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। और राष्ट्रीय आय कहलाता है, राष्ट्रीय आय का परिभाषा क्या है, राष्ट्रीय आय होता क्या है, तो देखो होता यह है कि चूंकि इसके मापक तो जीडीपी, GNP, NNP और NDP जैसे चीज हम देखते हैं, लेकिन इसका एक जो परिभाषा है उसको हम कुछ इस तरीके से देखते हैं कि किसी भी देश के वित्तीय वर्ष में, किसी भी देश के एक वित्तीय वर्ष के अंतर्गत जो अंतिम रूप से उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है, एग्रीगेट मूल्य है, उसे हम नेशनल इनकम कहते हैं। फिर से बताऊं कि किसी भी वित्तीय वर्ष में, मान के चलो कि हम वित्तीय वर्ष करते हैं 2021-2022, किसी भी वित्तीय वर्ष के अंतर्गत, एक वित्तीय वर्ष मतलब एक साल, ठीक है, वित्तीय वर्ष में किसी भी देश के अंतर्गत, मान के चलो ये पूरा देश है, किसी भी देश के अंतिम रूप से उत्पादित, मान के चलो ये गुड्स है, गुड्स है, गुड्स है, और ये सेवाएं हैं, सेवाएं हैं, सेवाएं हैं, ठीक है, ये सर्विसेज है, ये सर्विसेज है, और ये क्या है, गुड्स है, गुड्स है। तो यहां पे मैंने क्या बताया कि किसी भी वित्तीय वर्ष के में, किसी भी वित्तीय वर्ष में एक, एक देश के द्वारा अंतिम रूप से उत्पादित, अंतिम यानी फाइनल गुड्स, अंतिम फाइनल सर्विसेज, अंतिम रूप से उत्पादित वस्तु और सेवाओं का कुल मूल्य क्या कहलाएगा, नेशनल इनकम। कुल मूल्य यहां पे ऐड कर दिया, कुल मूल्य, ठीक है ना। मैं दूसरे कलर से कर दूं कुल मूल्य के, तो यहां पर देखो दूसरे कलर से करता हूं, नेशनल इनकम है। अब इसको मैंने अपने परिभाषा को हम यहाँ पे इस तरीके से उतारे हैं और इसको और अच्छे से समझने के लिए एग्जाम्पल देखो, देखो एग्जाम्पल मान के चलो कि ये गुड्स है और गुड्स की जो फाइनल वैल्यू है, फाइनल वैल्यू क्या होता है वो हम बताएंगे। जो अंतिम फाइनल गुड्स है उसका जो टोटल मूल्य है मान के चलो पचास रुपया, और जो सर्विसेज, सर्विसेज है जो हम लोग प्रोवाइड कराते हैं उसका भी अंतिम मूल्य क्या है, पचास रुपया। तो एक बात बताइए, इस वित्तीय वर्ष में हमने गुड्स के लिए कितना पैसा आय किया है, कितना पैसे की इनकम किया गुड्स से, पचास रुपया। अंतिम रूप से, अंतिम फाइनल शब्द को जरूर याद रखिएगा। कभी भी परिभाषा अगर आपसे क्वेश्चन पूछे परिभाषा को लेकर के और ऑप्शन में परिभाषा बना दे तो वहां पे एक शब्द ढूंढना शुरू कीजिएगा फाइनल, क्योंकि अगर ऑप्शन में फाइनल नहीं होना तो उस ऑप्शन को ऑप्शन को आप एलिमिनेट करते चले जाएं, क्योंकि बिना फाइनल के नेशनल इनकम नहीं निकलता है, ना जीडीपी निकलता है, ना कुछ निकलता है। तो फाइनल गुड्स या फाइनल सर्विसेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, और वो क्या होता है फाइनल गुड्स हम अब तक अभी आएंगे, लेकिन बस पहले आप ये समझ लीजिए कि इस परिभाषा को थोड़ा सा मैं आपको आ, आ, क्या बोलते हैं अक्षरशः उतार दूं बोर्ड पर, ताकि आपके खोपड़िया में हमेशा के लिए पैवस्त हो जाए, हमेशा के लिए वो इंटर कर जाए। पॉइंट समझो, तो मान के चलो कि ये गुड्स है जैसा कि हमने यहाँ पे लिखा, और उसकी कीमत क्या है पचास रुपया, और ये सर्विसेज है जैसा कि हमने लिखा, यहाँ पे लिखा है ना सर्विसेज, दिख रहा है ना तुम लोग को, परेशान बेवकूफ की तरह बात मत करना और कमेंट करना कि हाँ दिख रहा है सर, ठीक है। तो इस गुड्स की कीमत पचास रुपया, सर्विसेज की कीमत क्या पचास रुपया। तो फाइनली फाइनली अगर हम बात करें दोनों को ऐड करके तो हमारा नेशनल इनकम कितना है सौ रुपया। तो इसका मतलब है कि 2021-22 के लिए हमारा नेशनल इनकम कितना है सौ रुपया। समझ में आया ना? तो सौ रुपया का हमारा नेशनल इनकम है, तो इसमें गुड्स से हमको कितना मिल रहा है पचास रुपया, और सर्विसेज से कितना मिल रहा है पचास रुपया, ठीक है। तो अब जो परिभाषा है उसको अगर शब्दों में लिखोगे तो कैसे लिखोगे, किसी वित्तीय वर्ष में, वित्तीय वर्ष है ना, ये दिख रहा है ना, फाइनेंशियल ईयर है दो हजार इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर, ठीक है, फाइनेंशियल, किसी भी वित्तीय वर्ष में किसी देश के द्वारा, ये जो पूरा गोला है, ये पूरा गोला है कंट्री है जिसका नाम है इंडिया, किसी भी देश के द्वारा अंतिम रूप से उत्पादित वस्तु और सेवा, देखो अंतिम वस्तु और सेवा का कुल मूल्य, कुल मूल्य, कुल मूल्य नेशनल इनकम है। तो जो मैंने परिभाषा बताया उस परिभाषा को मैंने यहां पे उतार दिया। अब इससे अच्छा और क्या समझा सकता हूं कि जब परिभाषा को ही हम मैथमेटिक एक फॉर्मूला में ला करके ऐड कर दिए, मैथमेटिशियन फॉर्मूला में हमने इसको ला करके रख दिया है। तो ये बात अगर आपको दिमाग में चला गया है, अगर इस तरीके से परिभाषा को आपने देखना शुरू कर दिया, तो यकीन मानिए कि आपको एग्जाम में गलती कोई नहीं करवाएगा, चाहे किसी भी तरीके से उल्टा सीधा आपसे क्वेश्चन पूछ ले, आप गलती नहीं करेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि फाइनल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनल गुड्स के बिना काम नहीं चलने वाला, याद रखिएगा, फाइनल गुड्स के बिना काम नहीं चलने वाला। तो फाइनल गुड्स क्या होता है और क्यों इसे हम नेशनल इनकम में या फिर कहीं भी कैलकुलेट करने के लिए लेते हैं, दूसरे गुड्स को क्यों नहीं लेते हैं। तो ध्यान रखिएगा, परिभाषा में फाइनल गुड्स ढूंढ लीजिएगा, वो आपको ध्यान में रखिएगा। तो परिभाषा मुझे लगता है कि आप मैंने कितने बार दोहरा दिया, आपने लिख लिया होगा, ठीक है। अगर नहीं लिखा है तो आपको लिखा हुआ मिल जाएगा पीडीएफ में, ध्यान रखिएगा, या फिर अभी आपको दिखाएंगे लिखा हुआ। पॉइंट यहां पर है कि आप समझते कितना है, आपके खोपड़ी में कितना आता है। अगर नहीं समझे तो कोई फायदा नहीं है, नहीं समझे तो कोई फायदा नहीं है। और मैं बिल्कुल बोर्ड वाला आज टीचर बन गया हूं, तो बोर्ड पे हम अच्छे तरीके से पढ़ाएंगे, देखते हैं बोर्ड पे कैसे पढ़ाते हैं। आपके लिए के लिए भी थोड़ा सा ये लगे कि हाँ चलो बोर्ड पे पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब इसको मिटाता हूं, मुझे लगता है कि आप लोगों ने इसे लिख लिया होगा। तो अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा फाइनल गुड्स के बारे में। फाइनल गुड्स यानी कि अंतिम उत्पाद के बारे में बात करते हैं। फाइनल फाइनल गुड्स, goods, goods final goods, ठीक है, अंतिम वस्तु, ठीक है, फाइनल गुड्स क्या होता है वो जरा एक बार देखते हैं। देखो फाइनल गुड्स क्या होता है, तो फाइनल गुड्स होता है, इसका परिभाषा में सीधे सीधे बात करें तो ये होता है ready to ready to consume, simple तरीके से रेडी टू कंज्यूम यानी कि उपभोग के लिए तैयार वस्तु, रेडी टू कंज्यूम। हिंदी बोल रहा हूं मैं, हिंदी वाला बिल्कुल परेशान नहीं होना, ठीक है। उपभोग के लिए तैयार, फाइनल टू कंज्यूम, उपभोग के लिए तैयार, ठीक है। इसको दूसरे शब्दों में भी बोला जाता है कि वैसा वस्तु जिसको अब दूसरे रूप में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो एक परिभाषा इंग्लिश में लिखा, दूसरा परिभाषा हिंदी में लिख देता हूं, ठीक है। वैसा वस्तु, वैसा वस्तु जिसे जिसे परिवर्तित नहीं किया जा सकता, लेकिन ये परिवर्तित नहीं किया जा सकता। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ठीक है, यहां पे इस परिभाषा में एक लोचा है। लोचा क्या है कि यह परिभाषा अपने आप में थोड़ा सा कमी है, यानी कि इस परिभाषा में एक कमी है। क्या है कि जरूरी नहीं है कि कोई वस्तु अगर उसे अंतिम रूप से नहीं परिवर्तित किया जाए तो वो फाइनल गुड्स है, ऐसा जरूरी नहीं। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे भी वस्तु होते हैं जो अंतिम रूप से यानी कि फिर से दोबारा परिवर्तन के लिए तैयार है, लेकिन उससे पहले ही वो फाइनल गुड्स भी बन सकता है। तो इस परिभाषा को लेकर के थोड़ा सा समस्या है, जो समस्या हम अभी बोर्ड पर उदाहरण के साथ आपको समझाएंगे। इस परिभाषा के लेकर के लगभग सारी समस्या समाप्त हो जाती है, क्योंकि कंज्यूम के लिए रेडी है तो चाहे वो पहले चरण में कंज्यूम हो जाए तो फाइनल गुड्स हो जाएगा, दूसरे चरण में कंज्यूम हो जाए तो फाइनल गुड्स हो जाएगा, पांचवें चरण में कंज्यूम हो जाए तो फाइनल गुड्स हो जाएगा। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि ये जो कंज्यूम हो रहा है वो कौन से चरण में यानी कि किस उत्पादन के किस पार्ट में तैयार हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन इसमें क्या कह रहा है कि अंतिम मतलब कि अब वो तैयार ही नहीं है, अब आगे कोई कन्वर्जन नहीं होगा। तो ये कुछ परिभाषा को थोड़ा सा थोड़ा सा इसमें इतना सा कमी है, और उस इतने से कमी को हम आपको दिखाएंगे बोर्ड पर क्यों कमी है, लेकिन आपके किताबों में इस तरीके के दोनों बातें आपको दिखाई पड़ जाएगा, ठीक है। फाइनल गुड्स, अब आपको समझना है कि क्या होता है फाइनल गुड्स, थोड़ा सा आप समझिए मेरे से, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। देखिए एग्जाम्पल से आपको मैं बताता हूं, ठीक है। एग्जाम्पल से इसको हमको लगता है कि आपने लिख लिया होगा, आई होप नहीं लिखे हैं तो आप गलती कर रहे हैं, आप लोग लिखिए, ठीक है ना। चलिए एग्जाम्पल से अगर मैं आपको समझाता हूं तो देखिए, मान के चलो मान के चलो एग्जाम्पल मान के चलो कि हमारे पास आयरन और, चलो गेहूं से समझाते हैं इसलिए क्योंकि गेहूं सबके घर की बात है, आयरन और फाइन साइज समझ में आपको नहीं आया। मैंने आपको चूंकि वादा भी किया है कि आपके घर से मैं आपको पूरी इकोनॉमी समझाऊंगा, तो उस वादों को वादा को मुझे पूरा भी करना है। गेहूं है, ठीक है, ठीक है, ये गेहूं है। और गेहूं का आज के डेट में जो कीमत है गांव वगैरह में, चूंकि मैं वही आ, किसान ही हूं बेसिकली फैमिली से, तो अभी लगभग सत्रह रुपए के आसपास गेहूं बिक रहा है हमारे यहाँ, ठीक है। हम लोग किसान है, किसान से सस्ता लेके जाता है, ठीक है। तो सत्रह रुपए में बिक रहा है गेहूं मिला जुला करके हमारे यहाँ, ठीक है। और गेहूं से क्या बनेगा, तो गेहूं से बनेगा आटा। गेहूं से और भी उत्पाद बन सकता है, गेहूं से और भी उत्पाद बन सकता है, इसमें कोई बात नहीं। मैं इसको मिटा रहा हूं, ठीक है ना, मैं इसको मिटा रहा हूं, आप लोग प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं इसको मिटा रहा हूं, <clears throat> ठीक है, मैं इसको मिटा रहा हूं, आप लोग प्लीज ध्यान दीजिएगा। <clears throat> चलिए, गेहूं से क्या बनेगा बेटा, आटा। तो अगर गेहूं से आटा बनाया और आटा बनाने में मान के चलो कि पांच रुपया खर्चा हुआ, पांच रुपया, तो आटा का कीमत कितना हो गया, बाईस रुपया। अब आप हमें बताइए, यहां पे दोनों परिभाषा के आलोक में मैं बात करना चाहता हूं, आप हमें बताइए कि आटा फाइनल गुड्स है या नहीं है। आटा फाइनल गुड्स है ना, यानी कि वो रेडी टू कंज्यूम है ना। आटा ला करके आप अपने घर में, आटा ला करके आप अपने घर में उसको तैयार कर लेते हैं ना कि भैया हाँ चलो अब रोटी बनाएंगे और खाएंगे, ऐसा कर लेते हैं ना, ठीक है। तो आटा क्या है, फाइनल गुड्स है, तो ये नेशनल इनकम में कैलकुलेट हो जाएगा, फाइनल गुड्स है, नेशनल इनकम में कैलकुलेट हो जाएगा। फिर से मैं बताऊं, अब यहां पे क्या करता हूं, फिर से लिखता हूं गेहूं वीट, गेहूं वीट, ठीक है, वीट, और ये यहां से बन गया क्या, आटा, ये क्या बन गया, आटा, ठीक है। और ये है सत्रह रुपए किलो, और इसमें दो रुपया कर देते हैं या पांच रुपया कर लेते हैं, और इसको बना देते हैं सत्रह पांच बाईस, बाईस रुपया हो गया आटा, ठीक है। चलिए, अब आटा से क्या बन गया, तो आटा से आगे चल करके बन गया, मान के चलो आटे का बिस्किट या आटे का ब्रेड। तो ब्रेड बना लेते हैं जो मार्केट से खरीद के लाते हैं ना, वो वाला ब्रेड, वो घर का रोटी नहीं। जब घर की रोटी की बात आती है तो फाइनल गुड्स में आटा आ जाता है, ठीक है, रोटी नहीं आता है, इसको ध्यान रखिएगा। और क्यों, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, अब ध्यान से समझो मेरी पूरी बात को, पूरी इकोनॉमी यहीं पे समझ में आएगा। आटा और ये आ गया आपका ब्रेड, यानी कि क्या आ गया ये, ये बेटा आ गया आपका ब्रेड, ये हो गया ब्रेड। और अगर ये ब्रेड बन गया और इस ब्रेड बनाने के प्रोसेस में पांच रुपया और खर्चा हो गया, तो ये कितने का हो गया ब्रेड, सत्ताईस, ध्यान रखिएगा। तो अब फाइनल गुड्स क्या है, फाइनल गुड्स ये है, ये फाइनल गुड्स है। और इस इस प्रोसेस के लिए फाइनल गुड्स क्या है, ये फाइनल है, फाइनल है। तो मैंने आपको क्या कहा था पहले वाले परिभाषा में, रेडी टू कंज्यूम, यहां रेडी टू कंज्यूम है ना, हाँ है, यहां रेडी टू कंज्यूम है ना, हाँ है, रेडी टू कंज्यूम। दूसरे वाली परिभाषा में क्या कहा था कि अब कोई चेंज में नहीं आए तभी वो, तो अगर चेंज में मतलब ऐसा वस्तु जिसका अब संभावित कोई रूप परिवर्तन नहीं हो सकता है प्रोसेस के द्वारा, तो अगर यहां पे हम देखें तो इसका संभावित रूप परिवर्तन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना ब्रेड, लेकिन ये भी तो कंज्यूम में है और ये भी कंज्यूम में लाया जा सकता है। लेकिन पॉइंट क्या है जो मैंने कहा था कि इतनी सी कमी है कि यहां पे ये आटा फाइनल ना बनकर के क्या बन जाता है, मिडिल गुड, यानी कि मध्यवर्ती वस्तु बन जाता है, मिडिल गुड्स बन जाता है। और जब दूसरे वाले प्रोसेस में, ये पहला प्रोसेस है बेटा, ये दूसरा प्रोसेस है, एग्जाम्पल की बात करें, दूसरे वाले प्रोसेस में आटा मिडिल गुड है और पहले वाले प्रोसेस में आटा फाइनल गुड है। कैसे, अच्छे समझो और तरीके से। हम गए दुकान से आटा लेके आए, घर पे रोटी बनाए, खा लिए, फाइनल गुड्स, हमने हमको बाईस रुपया लगा, ठीक है। लेकिन दूसरे वाले प्रोसेस में प्रोसेस में हम गए ब्रेड लेके आए, खरीद लिए और घर में जाकर के खरीद लिए, काम खत्म, कितना लगा, सत्ताईस रुपया। यहां पर भी आटा से ब्रेड आया है, लेकिन यहां आटा मिडिल गुड हो गया। तो दूसरे वाले प्रोसेस में आटा को हम गिनती नहीं करेंगे, पहले वाले प्रोसेस में आटा फाइनल गुड में गिनती होगा। तो ध्यान रखिएगा कि जो दूसरा परिभाषा मैंने बताया था उसमें यही एक छोटा सा पॉइंट है कि जरूरी नहीं है कि अगर ना भी अंतिम रूप से परिवर्तित हो तो भी उसको कंज्यूम किया जा सकता है, जैसे आटा का एग्जाम्पल हमने लिया। अब ये हो गया फाइनल गुड्स। तो नेशनल इनकम में हमेशा फाइनल गुड्स को ही ऐड करते हैं, फाइनल गुड्स को, मिडिल गुड्स को ऐड नहीं करते हैं। अब आप बोलेंगे सर यहां आटा मिडिल गुड, यहां फाइनल गुड हो गया, तो पॉइंट यहां पर यह है कि यहां पे मिडिल गुड इसलिए हो गया क्योंकि इसकी कीमत, यानी आटा बनाने में जो पांच रुपया कीमत लगा था उस और पांच रुपया कीमत लगा के उसको ब्रेड बना दिए, यानी कि दस रुपया कीमत हमारा क्या हो गया, जीवीए है ना, वैल्यू एडेड हो गया सत्रह रुपया में, और वो कितना हो गया कीमत, सत्ताईस रुपया, ठीक है। तो हम सत्ताईस रुपया को ले लेंगे क्योंकि पंद्रह रुपया व्हीट ये तो है, मतलब गेहूं का पंद्रह रुपया कीमत ऑलरेडी आटा में इंक्लूड है, आटा में पांच रुपया और ऐड हो गया बनाने में, और फिर पांच रुपया और ऐड करके ब्रेड बना दिए, तो सीधे सीधे सत्रह में सत्ताईस रुपया हो गया और दस रुपया हमारा क्या हो गया, वैल्यू एडेड हो गया, यानी कि दस रुपया हमारा कीमत बढ़ गया प्रोसेसिंग में, ठीक है, अलग अलग तरीके से। यहां पर क्या है, यहां सिर्फ पांच रुपया कीमत बढ़ा और यहां फाइनल गुड हो गया। तो ध्यान रखिएगा कि वही आटा फाइनल गुड्स हो सकता है, वही आटा मिडिल गुड्स हो सकता है, लेकिन वही आटा जब मिडिल गुड होगा तो वो किसी भी हाल में नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा, और वो आटा जब फाइनल गुड होगा तो वो नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा। तो आप कहिएगा सर कैसे पता कि वो फाइनल गुड होगा कि आ, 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 मिडिल गुड होगा, कैसे पता कि फाइनल गुड्स होगा या मिडिल गुड्स होगा? तो सिंपल है, इसको पता लगाने की जरूरत क्या है, तुम ब्रेड खरीद रहे हो तो इसका मतलब है कि वहां पे आटा मिडिल गुड्स है, ठीक है, क्योंकि ब्रेड की कीमत में गेहूं और प्रोसेसिंग, आटा बनाने की प्रोसेसिंग और आटा से ब्रेड बनाने की प्रोसेसिंग, सारे कीमत जोड़ दिया है। लेकिन जब सिर्फ आटा ले और थैली में ले जा करके और घर पे रोटी बना लिए तो फिर वहां पे अब आप बोलेंगे सर आटा तो यहाँ घर पे लेके गए और फिर रोटी बनाए, यहाँ पे आप बात बोलेंगे कि यहाँ पर सर एक और चरण होता है, आप तो वो भूल ही गए। वो चरण क्या होता है कि हम आटा लेके गए, घर पे रोटी बनाए, घर पे रोटी बनाए और तब हम खाएं, तो फाइनल तो रोटी होना चाहिए ना। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो डोमेस्टिक सर्विसेज हैं, डोमेस्टिक सर्विसेज जिसको या तो आप खुद करते हैं या घर में आपकी मम्मी या बहन या अगर आपकी शादी हो गई है तो वाइफ करती हैं, डोमेस्टिक सर्विसेज को नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करते हैं। यानी कि रोटी जो आप बनाते हैं वो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होता है। घर में रोटी जो आटा बना लेकर के बनाते हैं उसका देखो कितना सारा बात हम बता दिए। यानी कि घर में जो रोटी तुम बनाओगे ले जा करके, या तो खुद बनाओ या आपकी आ, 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 बहन बना दे या आपकी मम्मी बना दे या आपकी बुआ बना दे या आपके पिता बना दे, कोई भी जो डोमेस्टिक सर्विसेज जिसको सिंपल शब्दों में बोलते हैं हाउस वाइफ्स, है ना, किसी न किसी का है, या डोमेस्टिक सर्विसेज, उसमें हम यहाँ पे रोटी को गिनती नहीं करते हैं, रोटी गिनती नहीं होती है, ठीक है। आ, उनकी उनकी जो कार्य है वो गिनती में नहीं लाते हैं नेशनल इनकम में, ध्यान रखिएगा। पॉइंट को अच्छे तरीके से समझिए। तो यहां पे आटा ही फाइनल माना लिया जाएगा, लेकिन इस जगह पे ब्रेड फाइनल माना जाएगा क्योंकि ये इंडस्ट्री के द्वारा बना करके इंस्टीट्यूशनली मार्केट में बेचा जा रहा है, तो यहाँ पे इसके लिए टैक्स दे रहा है, मजदूरी दे रहा है, मतलब हर वो चीज जो जो कि एक इंस्टीट्यूशनली तरीके से किया जा रहा है, तो ये नेशनल इनकम में इंक्लूड हो जाएगा। इसी आटा से ब्रेड बना तो नेशनल इनकम में, इसी आटा से रोटी बना तो नेशनल इनकम में नहीं। क्यों? क्योंकि ये डोमेस्टिक सर्विसेज में आ जाता है और ये सेकेंडरी सेक्टर में आ जाता है, यानी कि ब्रेड बन गया इसमें। बात समझ में आ गया? या आटा से बहुत सारी चीजें बनती हैं। तो ध्यान रखिएगा, फाइनल गुड्स मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। और एग्जाम्पल दे क्या, एक और एग्जाम्पल इसको लिख लेना, ठीक है। एक और एग्जाम्पल आपको देते हैं, देखो एक और एग्जाम्पल, अगर आयरन और फाइंस है, आयरन और फाइंस है, आयरन और फाइंस है, ध्यान रखना, ठीक है, आयरन और फाइंस जानते हो, और आयरन और फाइंस को प्रोसेस करके स्टील बना दिया गया, स्टील स्टील बना दिया गया, और सीधे सीधे इस स्टील को अगर कंज्यूम कर दिया तो यही फाइनल गुड बन जाएगा। अगर कंज्यूम कर गया तो ठीक है, यानी कि स्टील के चादर को ले जाकर के घर पे सेट लगा दिए या कुछ ऐसा कर दिया तो फाइनल गुड्स हो जाएगा। लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं होता है। स्टील से हम क्या बनाते हैं, कार बना लेते हैं। तो अगर कार बना लेते हैं तो कार यहाँ फाइनल गुड्स है। या स्टील के हम कुछ आ, आ, कोई निर्माण करवा लेते हैं, मान के चलो स्टील से बहुत सारी चीज़ों का निर्माण होता है, कोई वस्तु यूटेंसिल बना लिए, यूटेंसिल्स बना लिए, तो यहाँ पे यूटेंसिल्स फाइनल गुड है।
स्टील फाइनल गुड नहीं है। तो कार की कीमत, यूटेंसिल की कीमत जो है ना वो फाइनल गुड में गिनती होगा, स्टील की कीमत गिनती नहीं होगा। लेकिन अगर स्टील को आप डायरेक्टली मान के चलो कि 10 किलो स्टील है, 10 केजी है, 10 केजी में से 5 केजी यहां चला गया और 5 केजी जो है ना आपको डायरेक्टली कंज्यूम कर लिए, तो इस 5 केजी को हम फाइनल गुड मान लेंगे। जब डायरेक्टली कंज्यूम किए हो तो, और नहीं किए हो तो यही फाइनल गुड्स होगा। और स्टील हो जाएगा क्या, मिडिल गुड, और ये क्या हो जाएगा, रॉ। तो आयरन और फाइंस जिसका खनन किए ये हो जाएगा आपका प्राथमिक सेक्टर, प्राइमरी सेक्टर। स्टील ये हो और कार ये हो जाएगा आपका सेकेंडरी सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। ठीक है, समझ में आ गया। तो फाइनल गुड्स कार और यूटेंसिल है, ना कि स्टील है। और स्टील तब फाइनल गुड्स बनेगा जब डायरेक्टली उसको कंज्यूम कर लोगे, जैसे आटा तब फाइनल गुड्स बनेगा जब कंज्यूम होगा। अगर नहीं कंज्यूम हुआ और उससे ब्रेड बन गया तो ब्रेड फाइनल गुड्स होगा, फिर आटा की नहीं होगा। तो कभी भी इकोनॉमी में फाइनल गुड्स को ही हम लोग क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं, जो पूरी परिभाषा में हम लोग बता रहे थे वो। ये तो समझ में आ गया फाइनल गुड्स, ठीक है। चलिए मैं इसको मिटाता हूं, ठीक है। फाइनल गुड्स समझ में आ गया और परिभाषा भी आप यहां पे देख लिए। अब परिभाषा जब देख लिए हैं तो अब थोड़ा सा परिभाषा को भी मैं समझा दिया, फाइनल गुड्स को भी समझा दिया, एग्जाम्पल से भी समझा दिया। अब जरा देखते हैं कि जीडीपी, GNP, NNP, NDP क्या है। तो थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूं, कुछ चीजों को आपको दिखाते हुए चलता हूं, फिर मैं आपको कुछ समझाते हुए चलूंगा। यहां पे देखो नेशनल इनकम का परिभाषा लिखा हुआ है, जिसमें हमने क्या कहा, एक वर्ष की अवधि, दरअसल वो वित्तीय वर्ष जो हमने आपको समझाया, के दौरान किसी राष्ट्र द्वारा, किसी जो गोला था वो देश था, उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं, सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं, हमने वस्तु की कीमत पचास रुपया, सेवा की कीमत पचास रुपया किया था, का मूल्य राष्ट्रीय आय, और मूल्य क्या हो गया, सौ रुपया, वो क्या हो गया, राष्ट्रीय आय हो जाएगा। अब यहां पे जीडीपी समझते हैं कि जीडीपी क्या है और इसके परिभाषा को भी समझ जाएंगे, ठीक है, इसके परिभाषा को भी हम समझेंगे, लेकिन थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। नेशनल इनकम की परिभाषा आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। चलो ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं, कुछ फैक्ट्स के ऊपर बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम जीडीपी, GNP, NNP, NDP समझाना शुरू करेंगे और वहां भी बड़े आसान तरीके से आपको समझाएंगे, बस आप हमको देखते रहिए प्लीज, ठीक है ना। चलो ध्यान रखना, जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोला जाता है इसको, सकल घरेलू उत्पाद। NDP net domestic product, GNP, NNP सब लिखा हुआ है, पढ़ लो हिंदी इंग्लिश दोनों में, मैं मिटा देता हूं सबको, लिख पढ़ के लिख लो, नहीं तो आपको आ, मिल तो जाएगा पीडीएफ, ठीक है। चलो अब यहां पे एक पॉइंट है जिसको आप थोड़ा सा अपने कॉपी में कर लेंगे, वो पॉइंट क्या है कि जो फाइनेंशियल ईयर है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च है फाइनेंशियल ईयर। लेकिन जब एग्रीकल्चर की ईयर की बात करते हैं तो वो एक जुलाई से 30 जून है, और जब बजट की बात करते हैं तो वो एक अप्रैल से 31 मार्च है। ध्यान रखिएगा, एग्रीकल्चर वाला कितना है, एक जुलाई से 30 जून एग्रीकल्चर वाला है। बजट वाला कितना है? एक अप्रैल से 31 मार्च। और फाइनेंशियल क्या है? एक अप्रैल से 31 मार्च। ठीक है, चलो तो फाइनेंशियल ईयर और बजट एक ही जैसा है, एग्रीकल्चर का थोड़ा सा बदल जाता है, पक्का ना। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले भारत में नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने का काम किया था दादा भाई नौरोजी। और दादा भाई नौरोजी का एक बड़ा फेमस पंपलेट या किताब है, आ, क्या नाम है इसका, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, poverty and un British rule in India. उसमें उन्होंने सबसे पहले भारत के नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया था। और इन्होंने कहा था, दादा भाई नौरोजी ने कहा था क्या कि भारत का जो पर कैपिटा इनकम है मात्र बीस रुपया है, मात्र बीस रुपया। उसके बाद 1931-32 में professor B K V R Rao, इस समय तक चूंकि जनसंख्या का एक अनुमान हमारे पास आना शुरू हो गया था, क्योंकि आप जानते हैं कि जनगणना जो है ना सत्रह सौ इकहत्तर और सत्रह सौ बहत्तर में शुरू हो गया था और सत्रह सौ इक्यासी से क्या हो गया था, ठीक है, ये कंटिन्यू हो गया था। तो बी के वी राव साहब ने सबसे पहले नेशनल इनकम को कैलकुलेट, वैज्ञानिक रूप से नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया। और इस समय जो नेशनल इनकम था वो शायद उनचास रुपया ही था पर कैपिटा इनकम, पीसीआई उनचास रुपया ही था। तो ध्यान रखिएगा कि ये दो नाम एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें पहला सबसे इंपॉर्टेंट है दादा भाई नौरोजी के बारे में, जिन्होंने नेशनल इनकम को जब कैलकुलेट किया था, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया था तो उस समय बीस रुपया पर कैपिटा इनकम था भारत का, बीस रुपया। ठीक है, ये अट्ठारह सौ सड़सठ है, सिक्सटी सेवन है, एटीन सिक्सटी सेवन है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, और ये अट्ठारह सौ इकहत्तर की बात हो रही है, इकहत्तर के बाद की, उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस है ना। तो जो जनसंख्या की शुरुआत हुई थी जनगणना की, वो 1871 72 में शुरू हुई थी और फिर 1881 से ये कंटिन्यू होना शुरू हो गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। तो ध्यान रखिएगा 1867 में दादा भाई नौरोजी ने एक अगला पॉइंट, अभी हमारा बेस ईयर क्या है, तो अभी हमारा बेस ईयर है 2011-12 और प्रपोज्ड, यानी ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे है, पूछेगा आगे भी कि बेस ईयर क्या है, तो ग्यारह बारह है। और calculate to calculate national income या कैलकुलेट एनीथिंग, और प्रपोज जो किया है गवर्नमेंट के द्वारा कि कौन सा बेस ईयर प्रपोज किया गया है, तो 2020-21 को प्रपोज किया गया है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, चलिए, और नया वाला जो आ, क्या बोलते हैं आर्थिक सर्वेक्षण और बजट आया है, उसके हिसाब से जो कहा गया है कि भारत का जो जीडीपी है उसका ग्रोथ रेट 9.2 रहेगा फाइनेंशियल ईयर किसमें, 2022-23 में 9.2, और ये वीवीआई बन गया, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, ध्यान रखिएगा। भारत का ग्रोथ ईयर ग्रोथ रेट क्या रहेगा, 9.2% रहेगा आने वाले फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको समझाते थोड़ा सा जीडीपी, GNP, ये सारी चीज़ों को समझाने की कोशिश करते हैं। तो बड़ा गौर से यहाँ पे देखने की कोशिश कीजिएगा और फिर से मेरे साथ जुड़िए, क्योंकि मैं बोर्ड से आपको पढ़ाऊंगा आज। आज बोर्ड का काम हमारा ज़्यादा होगा और फिर जो लिखे हुए हैं उसको तो मैं आपको समझाऊंगा ही, ठीक है। बोर्ड का काम ज़्यादा होगा तो ध्यान रखिएगा। जब जीडीपी की बात करते हैं, जीडीपी तो ये क्या है वो मैं आपको समझाता हूं, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ठीक है, अच्छे से समझिए जीडीपी क्या है। तो मान के चलो कि ये आ, एक देश है जिसका नाम है इंडिया, जिसका नाम क्या है, इंडिया। भारत एक देश है जिसका नाम है इंडिया। और यहाँ पे एक देश है, यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है UK, UK United Kingdom, Britain या इंग्लैंड, ठीक है। मैंने दो एग्जांपल लिया, कोई दूसरा तीसरा देश भी ले सकता हूं, जरूरी नहीं, चाइना ले लो, यूएई यूएसए ले लो, यूएई ले लो, रसिया ले लो, कुछ भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे मन में जो रैंडम आया वो मैंने ले लिया है। ध्यान रखना इंडिया है तो इंडिया में मैंने क्या बताया था कि नेशनल इनकम के परिभाषा में कि किसी देश के अंदर अंतिम रूप से उत्पादित और सेवाओं का कुल मूल्य जो है ना वो नेशनल इनकम कहलाता है एक फाइनेंशियल ईयर में, ये बात बताया। तो मान के चलो कि एक फाइनेंशियल ईयर में ये गुड्स है और ये सर्विसेज है जिसका उत्पादन हुआ, ये गुड्स है और ये क्या है, सर्विसेज है, और ये फाइनल गुड्स है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे हम संकेत से बात कर रहे हैं, फाइनल गुड्स है और सर्विसेज है, ठीक है। लेकिन जब जीडीपी की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। पूरा नाम क्या है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ये क्या कहता है कि किसी देश के सीमा के भीतर, ये देश है ना, किसी देश के सीमा के भीतर, परिभाषा में अंतर समझ लो, किसी देश के सीमा के भीतर एक वित्तीय वर्ष में कुल उत्पादित अंतिम वस्तु और सेवाओं का मूल्य जीडीपी है। अंतर क्या हो गया, देश के सीमा के भीतर। तो अगर देश के सीमा के भीतर है तो वो जीडीपी है। तो देश के सीमा के भीतर कौन कौन हो सकता है, तो मान के चलो एग्जांपल देते हैं, मान के चलो टाटा भी हमारे यहाँ है जो कि उत्पादन कर रहा है, ठीक है, टाटा का भी उत्पादन है ना, ठीक है, चलो मान के चलो टाटा का भी उत्पादन है, ठीक है, टाटा का उत्पादन है तो वोडाफोन का भी तो उत्पादन है बेटा, वोडाफोन भी तो हमारे देश के अंदर है, है ना। तो वोडाफोन कहाँ की कंपनी है, यूके की, और टाटा कहाँ की कंपनी है, भारत की, भारत की, ठीक है। अगर टाटा के सर्विसेज के उत्पादन में या गुड्स सब मिलाकर के बात कर रहे हैं, टाटा अगर 20 रुपया का उत्पादन करती है और वोडाफोन अगर 10 रुपया का उत्पादन करती है तो मिला करके दोनों का उत्पादन कितना हो गया, 30 रुपया। तो याद रखना कि हमारा जीडीपी कितना हो गया, 30 रुपया। और इस जीडीपी में कौन-कौन शामिल है, तो इस जीडीपी में टाटा भी शामिल है बेटा और वोडाफोन भी शामिल है। यानी कि चाहे हमारे देश के सीमा के भीतर हमारा अपना देसी कंपनी या देसी व्यक्ति उत्पादन करे या विदेशी कंपनी या विदेशी व्यक्ति उत्पादन करे, लेकिन चूंकि मेरे देश के सीमा के अंदर उत्पादित कर रहे हैं तो हम उसे जीडीपी में इंक्लूड कर लेंगे। जीडीपी में इंक्लूड क्या करेंगे, कर लेंगे। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, डोमेस्टिक है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। अरे आप देखो, आपका देश के अंदर में बहुत सारे विदेशी लोग हैं ना, जो वोडाफोन है और भी कितने हैं, अमेजॉन वाला काम करता है यहाँ पे, कितने सारे काम करते हैं यहाँ पे। और जब वो सारे आईफोन वाले काम करते हैं तो वो सारे काम करते हैं तो हमारे जीडीपी में सब आएगा ना, हमारे जीडीपी में सब आएगा बेटा, ठीक है, क्योंकि मेरे देश के अंदर उत्पादन कर रहा है ना, चाहे वो विदेशी हो चाहे देसी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे टाटा हो चाहे वोडाफोन हो। बात को समझो एकदम गौर से। लेकिन लेकिन अब दूसरी बात, ठीक है, अब अगला एग्जांपल, चूंकि यूके लिखा हूं तो कुछ ना कुछ तो मैं करूंगा, ठीक है, तो जीडीपी समझ में आ गया होगा मुझे लगता है। किसी देश के सीमा के भीतर एक वित्तीय वर्ष में अंतिम रूप से उत्पादित वस्तु और सेवाओं का मूल्य ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद है। चाहे वो देश के सीमा के अंदर भारत का टाटा हो, चाहे यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड का वोडाफोन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, पक्का ये हमारे जीडीपी में आएगा। अरे अभी वोडाफोन आइडिया में तुम पैसा लगाओ, इनकम करेगा, ठीक है, तो वो हमारे देश में के इकोनॉमी को जनरेट कर रहा है ना, कर रहा है बेटा, कर रहा है, ठीक है, विदेशी है लेकिन कर रहा है, ध्यान रखना, ठीक है। अब थोड़ा सा जब इसको लिखा हूं तो इसका मतलब हम कुछ करने वाले हैं, तो क्या करने वाले हैं वो देखो, और फिर हम एक बार परिभाषा को आ, कैसे हम आ, क्या बोलते हैं सूत्र यानी कि फॉर्मूला में चेंज करेंगे। बस बड़े ध्यान से मेरे साथ बहते चलो, ठीक है। अब इसको क्या करते हैं, जीडीपी को हम GNP करते हैं। GNP क्या होता है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। मैंने पीछे सब लिख दिया, बार बार लिखवाने की जरूरत नहीं है, आप बस खोपड़िया खोल करके समझिए। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो जो पीछे का पीडीएफ है उसको अपने सामने में रख लीजिए या कॉपी से हाथ से लिख करके, और तब इसको पढ़ो, ठीक है। सकल सकल राष्ट्रीय उत्पाद हिंदी बोलते हैं, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब देखो थोड़ा सा इसको समझो, बड़े गौर से समझना, बड़ा आसान से। टाटा का एक कंपनी है जिसका नाम है रेंज रोवर, नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है, गाड़ी का।
ठीक है, रेंज रोवर या कोरस स्टील, ये भी बात आप लोगों ने सुना होगा, सुना होगा ना। तो मान के चलो कि रेंज रोवर मैं यहाँ पे लिख रहा हूं आर आर, या जगुआर लिख सकते हैं या कोरस स्टील लिख सकते हैं, ठीक है। ये कहाँ है? ये है आपके यूके में, यूके में, यूके में है, यूके में है, यूके में है, यूके में है। और यूके में वोडाफोन भी है, तो वोडाफोन यहां भी लिख देता हूं क्योंकि आपको पता है कि वोडाफोन यूके की कंपनी है। वोडाफोन कहां की कंपनी है? यूके की कंपनी है, तो अपने देश में तो रहेगी, हमारे देश में भी है, ठीक है। और टाटा मेरे देश का है, लेकिन आपको पता है कि यूके के जगुआर या रेंज रोवर के जाकर के वो खरीद लिया है, ठीक है, समझ में आ गया ना। तो अगर रेंज रोवर को खरीद लिया तो ये, अब यहां देखो तो रेंज रोवर यूके के डोमेस्टिक में यानी जीडीपी में कितना योगदान देता है, मान के चलो तीस रुपया। और वहां के वोडाफोन कितना योगदान देता है, मान के चलो कि ये भी तीस रुपया देता है, तो कितना हो गया इसका जीडीपी साठ रुपया, ठीक है। तो ध्यान देना, यहां के जीडीपी में हमारा रेंज रोवर का योगदान है और वोडाफोन का योगदान है, और हमारे जीडीपी में टाटा का योगदान है, वोडाफोन का योगदान है। और ये भी टाटा का ही कंपनी है, चूंकि ये टाटा का कंपनी है तो मैं सिस्टर कंसर्न है ना, आप कंपनी समझते हैं सिस्टर कंसर्न वगैरह, इकोनॉमी का है टर्म, थोड़ा सा मैं सिस्टर कंसर्न समझाता हूँ क्या होता है। सिस्टर कंसर्न का मतलब एक पेरेंट कंपनी होगा और उसके जो सब्सिडरी कंपनी है उसको सिस्टर कंसर्न करते हैं, ठीक है ना, ठीक है। जैसे टाटा है, टाटा एक टाटा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज है, उसके वोल्टास उसी का है, टाटा स्टील उसी का है, टाटा मोटर्स उसी के हैं, है ना, और टाटा पावर उसी के हैं, तो ये सारे उसके सिस्टर कंसर्न्स कंपनी है, ठीक है। चलिए आगे, रेंज रोवर है, जगुआर है, कोरस है, बहुत सारे हैं, ठीक है। तो यहां पे समझने की कोशिश कीजिए, ये क्या है, रेंज रोवर है तीस रुपया और ये तीस, तो यूके के जीडीपी में कितना साठ रुपया, भारत के जीडीपी में कितना तीस रुपया। अब पॉइंट यहां पर यह है कि GNP क्या है, तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है। कैसे नेशनल है वो देखिए, नेशनल ऐसे है कि वोडाफोन दस रुपया हमारे यहां कमाया, लेकिन इस दस रुपया में से पांच रुपया प्रॉफिट लेके कहां चला गया, चला गया अपने देश। चूंकि वो हमारे देश में आया है कमाने के लिए तो प्रॉफिट अपने देश में लेके जाएगा। अगर मैं कमाने के लिए बिहार से पटना जा, सॉरी पटना से दिल्ली जा रहा हूं और वहां कमाऊंगा तो वहां खर्चा तो कुछ करूंगा जरूर है, क्योंकि रहने खाने और ये सब चीजें, लेकिन जो पैसा बचेगा उसको तो हम अपना पटना लेके आएंगे ना, वहां खर्च करेंगे ना। तो ध्यान रखिएगा, तो अगर वोडाफोन हमारे यहाँ लेके आया है और यहाँ पैसा दस रुपया कमाया तो कम से कम पांच रुपया लेके जाएगा ना, पांच रुपया यहाँ सैलरी देने में या प्रोसेसिंग में या सर्विसेज को मुहैया कराने में, ये सब में खर्च करेगा, लेकिन अगला पांच रुपया तो लेके अपना घर जाएगा। तो अगर पांच रुपया अपना घर लेके गया तो हमारे जीडीपी से कितना पैसा कम हो गया, पांच रुपया, तो कितना बच गया हमारे जीडीपी में, पच्चीस रुपया। और इसके जीडीपी में कितना बढ़ गया, पांच रुपया, तो इसका जीडीपी कितना हो गया, पैंसठ रुपया। ध्यान से समझना, लेकिन टाटा भी तो हमारा यूके में पड़ा हुआ है, वो भी तो कमाएगा। तो अगर वो टाटा तीस रुपया कमाता है और पंद्रह रुपया लेके चला आता है हमारे देश में, पंद्रह रुपया बेटा प्लस है, ठीक है, तो यहां पे जीडीपी में कितना माइनस हो जाएगा, पंद्रह रुपया। तो फाइनल यहां पर क्या आ गया, पचास रुपया। फाइनल क्या हो गया, पचास रुपया। और यहां जीडीपी में क्या हो गया, पंद्रह रुपया ऐड हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह रुपया कहां से कमा के लाया टाटा, ब्रिटेन में गया था, व्यापार किया और वहां लाभ कमा के हमारे भारत में लेकर के आया है पंद्रह रुपया। कौन, टाटा। तो हमारे जीडीपी में क्या हुआ, पांच पांच दस, एक एक दो एक तीन एक चार, हमारा क्या हो गया, चालीस रुपया। यानी कि ध्यान रखिएगा मेरी बात को, पांच रुपया वोडाफोन वाला लेके चला गया, मैं कलर अलग चेंज कर दूंगा, ठीक है, वोडाफोन वाला पांच रुपया लेके चला गया और टाटा वाला पंद्रह रुपया लेके आया, ठीक है ना। तो मिला जुला करके तीस रुपया में से पांच रुपया माइनस और पंद्रह रुपया प्लस होकर कितना हो गया, चालीस रुपया, ठीक है, चालीस रुपया पक्का, कोई दिक्कत नहीं। ठीक उसी तरीके से यहां पर भी देखिए साठ रुपया में पांच रुपया जो है ना प्लस होगा, क्योंकि वोडाफोन वाला लेके आ गया, वोडाफोन वाला लेके आ गया, और पंद्रह रुपया माइनस होगा, क्यों, क्योंकि टाटा वाला लेके चला गया। तो कितना हो गया प्लस माइनस होके पचास, और हमारा प्लस माइनस होकर कितना हो गया चालीस। तो ये जो चालीस रुपया है ये हमारा GNP है, ये हमारा क्या है, GNP. और ये तीस रुपया था, ये हमारा क्या है, जीडीपी है। मेरी बात को अगर अच्छे तरीके से समझ लो, और ये गणित बड़ा सिंपल है, खाली जोड़ घटाव तो कर रहा हूं और कुछ तो मैं कर ही रहा हूं, क्यों आप लोग इतना परेशान हो रहे हैं, जोड़ घटाव कर रहा हूं। तो अगर जीडीपी तीस रुपया है और GNP चालीस रुपया है तो इसका मतलब है कि कुछ जोड़ घटाव हुआ है, और उस जोड़ घटाव में घटाव कम हुआ है, जोड़ ज्यादा हुआ है। अगर जोड़ ज्यादा होगा तभी तो चालीस रुपया हो गया, अगर जोड़ कम होता और घटाव ज्यादा होता तो तीस की जगह क्या होता, यहाँ पे पच्चीस होता, बीस होता। बात समझ में आ रहा है? तो ये जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, और ये है GNP, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। यानी कि जीडीपी से GNP में अगर बदलना है, अगर जीडीपी से हम GNP को निकालना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा, तो अपने देश में जितने भी विदेशी नागरिक हैं और जो पैसा कमाएगा और लेकर अपने देश वापस चला जाएगा उसको माइनस कर देंगे। जैसे वोडाफोन कमाया और लेकर चला गया। और दुनिया में जहां कहीं भी हमारा नागरिक और हमारा कंपनी है वो जो कमाएगा और वो लेकर के हमारे देश में आएगा तो उसको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। जैसे कि टाटा वाला वहां कमाया और लेकर के कहां आ गया, भारत, तो उसको हम जोड़ देंगे। तो कैसे करेंगे, तो उसको करने के लिए बड़ा सिंपल है, ध्यान रखिएगा, मैं आपको अच्छे तरीके से सिखाता हूं। ये समझ में आ गया ना? तो मैं एक आपको बैठाता हूं, देखो कैसे GNP लिख देता हूं मैं यहां पे, GNP, और क्या करूंगा, मैंने आपको क्या कहा कि जीडीपी में, जीडीपी में क्या करेंगे, तो जीडीपी में प्लस करेंगे। देखो ये ये तय होता है कि प्लस होगा कि माइनस होगा, क्योंकि हमारे किस तरीके के संबंध है, ठीक है। चलो तो x माइनस एम अगर हम यहाँ पे कर दे, x माइनस एम, ठीक है, तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि GNP यहाँ पे है, तो GNP को हम कैसे निकालेंगे, तो जीडीपी में हम क्या करेंगे, देखो हम क्या करेंगे, x minus M, x minus M का मतलब क्या है जरा इसको समझते हैं। ये देखो, मान के चलो कि ये पंद्रह रुपया हम लेके आए और पांच रुपया लेके गए, तो पंद्रह में से पांच गया, क्या रुपया का हो गया, दस रुपया। तो हमारे जीडीपी कितना था, तीस रुपया, इसमें कितना जोड़ देंगे दस, तो कितना बच जाएगा चालीस हो गया। तो वही पॉइंट है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, यानी कि लेके गया लेके आए, अच्छा ठीक है, सॉरी लेके आए और लेके गया, उसको माइनस कर देंगे तो ये ये बन जाएगा। पक्का समझ में आ गया, ठीक है। तो ये जी जीडीपी था, ये GNP है, ठीक है ना। अब यहाँ पे NDP और NNP करें तो बहुत आसान है। क्या है NDP और NNP, क्यों आसान है, इसको पहले आप लिख लीजिए, ठीक है, इस पूरा पॉइंट को लिख लीजिए। मैं इसको थोड़ा और साफ तरीके से अगर लिखने की कोशिश करूँ, हालांकि आपको दिख रहा होगा, मैं यहाँ पे थोड़ा ओवर राइटिंग कर दूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से दिखे। ये एम है, ठीक है, एम है, और इसको मैंने इस तरीके से घेरा है, और ये एक्स है माइनस, ठीक है, और ये जीडीपी प्लस, यहाँ ध्यान रखिएगा, GDP plus X minus M GNP बराबर। और समझ में आ रहा है ना ये किस तरीके से जीडीपी तीस और GNP चालीस रुपया हो गया, ये समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मैं मिटाता हूं सबको, आपने लिख लिया होगा सबको, ठीक है, मैं मिटाता हूं। देखो अब क्या है हमारा जीडीपी, मैं फिर से लिख देता हूं, जीडीपी हमारा कितना था तीस रुपया, GNP हमारा कितना हो गया चालीस रुपया। और क्यों हुआ वो आप जानते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि GNP बराबर GDP plus X minus M. ऐसा क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि आ, हमारे लोग जो बाहर में रहे वो जो कमा के लाया, और हमारे देश में जो दूसरे देश के लोग हैं वो जो कमा के यहाँ से ले गया, ठीक है, तो उसको प्लस माइनस करने के बाद जो होगा और जीडीपी में जोड़ देंगे तो वो GNP हो जाएगा, ठीक है। चलो समझ में आ गया ना। अब यहां पे क्या हो रहा है, NDP और NNP, तो आसान है। क्या है आसान, देखो अगर जीडीपी में से जीडीपी में से डिप्रिसिएशन, डिप्रिसिएशन का मतलब होता है कि डिप्रिसिएशन, ठीक है, डिप्रिसिएशन का मतलब होता है अवमूल्यन। अगर अवमूल्यन, अवमूल्यन मतलब क्या कि जैसे अगर इसको ऐसे समझाता हूं कि मान के चलो एक बाइक आपने खरीदा, नया नया बाइक खरीदा एक लाख रुपया में, दो साल चला है, उस बाइक का कीमत क्या होगा आप ही बताइए, उस बाइक का कीमत क्या होगा? उस बाइक का कीमत दो साल के बाद अगर बीस हजार भी कम हुआ, तीस हजार भी कम हुआ, तो कितना हो जाएगा सत्तर हजार। तो वो जो तीस हजार कम हुआ वही डिप्रिसिएशन है।
तो किसी भी इकोनॉमी में, किसी भी इकोनॉमी में दुनिया में जब कोई उत्पादन की चीजें होती है तो फैक्ट्री के मशीन घिसते हैं चलने के बाद, बिल्डिंगें कमजोर होती है, कपड़े जो मजदूर वहां कपड़े पहनते हैं या फिर अगर कुछ फैसिलिटी दे रहे हैं तो उसमें कम होता है। तो ये सारे जो कटे फटे या फिर घिसा पिटा जैसे शब्द होता है ना, वो डिप्रिसिएशन होता है, जिसको डिप्रिसिएट वैल्यू कहते हैं। तो वो डिप्रिसिएशन जब जीडीपी में से हम माइनस कर देते हैं तो वो NDP हो जाता है। क्या हो जाता है? NDP. और NNP क्या होता है? बड़ा सिंपल है। NNP क्या होता है? तो अगर जीडीपी में से, जीडीपी में से अगर हम प्लस एक्स माइनस एम कर दिए और माइनस डिप्रिसिएशन, डिप्रिसिएशन, तो ये क्या हो जाएगा? NNP. अब ये कैसे होगा, इसको और आसान तरीके से अगर समझना है तो और आसान तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। पहले इस फॉर्मूला को आप लिख लीजिए और फिर मैं आपको समझाता हूं। देखो ये कैसे होगा। देखो NNP को मैं अच्छे तरीके से समझाता हूं, ठीक है, इसको लिख लेना, मैं मिटा देता हूं, ठीक है। देखो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, जी है ग्रॉस, डी है डोमेस्टिक। अब मैं दूसरा तरीके से समझाता हूं, ठीक है, डी है डोमेस्टिक, ठीक है, और पी है प्रोडक्ट। तो जी और डी और पी, अगर इसको बदलना है हमें GNP में, तो हमको क्या करना है, यहां पे सिंपल लिख देना है जीडीपी। जिसको भी पूछे, आपको मैं दूसरा तरीका बताता हूं जो बहुत आसान है, जिसको भी पूछे निकालना, आप बस इसको देखना, आगे में जीडीपी लिख देना। और कॉमन फैक्टर देखो क्या है, तो कॉमन फैक्टर हमें क्या दिखाई दे रहा है, common factor G G P P, यानी कि ये दोनों कॉमन नहीं है। तो हमको करना क्या है, ये एन है नेशनल, नेशनल और ये डी है डोमेस्टिक, डोमेस्टिक, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से अपने देश वाले लोग बाहर से कमा के लाते हैं और हमारे देश से विदेशी लेकर के चले जाते हैं। तो यानी कि डोमेस्टिक में से, यानी कि अगर हम इसको प्लस एक्स माइनस एम कर देंगे तो ये हो जाएगा डी एन में चेंज हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है। फिर से अगर आपसे पूछे जी सॉरी NDP, सॉरी आपसे पूछे, अगर मैं यहां पे कलर चेंज कर दूं, NDP, आपको करना कुछ नहीं है, आप यहां पे जीडीपी लिख दीजिए, जीडीपी लिख दीजिए, और फिर वही कॉमन फैक्टर देखिए, कॉमन क्या है, डी डी पी पी, यानी कि कॉमन क्या है, तो ये नेट है, नेट एन का मतलब हो गया यहाँ पे नेट, और इस जी का मतलब यहाँ पे क्या है, ग्रॉस, ग्रॉस, यानी कि ये कह रहा है कि ग्रॉस को नेट में चेंज करो, क्या करेंगे, माइनस डिप्रिसिएशन, माइनस डिप्रिसिएशन हो गया दूसरा फॉर्मूला। तीसरा चलो चलते हैं, तीसरा, तीसरा क्या कहता है? तीसरा कहता है N N P, N N P कह रहा है। तो हमको करना क्या है, हमको सिंपल वही बात जो हम लोग करते आ रहे हैं, जी डी पी लिख देना है। अब देखना है कि आ, क्या बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पे कॉमन ढूंढेंगे, कॉमन ढूंढेंगे, कॉमन क्या है, पी पी, तो यानी कि चेंज किसको करना है, जी को भी करना है और डी को भी करना है, दोनों को चेंज करना है। यहाँ पे बड़ा ध्यान रखिएगा। तो पहले भी हम डी को एन में चेंज कर चुके हैं, पहला वाला देखो डी को एन में चेंज कर चुके हैं, कैसे चेंज कर चुके हैं, प्लस एक्स माइनस एम करके, plus M X minus M करके। और दूसरे में जी को एन में चेंज कर चुके हैं, कैसे करके, माइनस डिप्रिसिएशन करके, माइनस डिप्रिसिएशन करके। हो गया फॉर्मूला खत्म। और NNP को ही नेशनल इनकम कहते हैं, NNP ही नेशनल इनकम है बेटा, नेशनल इनकम NNP ही है, ध्यान रखिएगा। NNP ही क्या है, नेशनल इनकम है। हो गया काम खत्म। अब देखो इसको थोड़ा और अच्छे से देखें, और अच्छे से, तो अगर हम यहां पे ध्यान रखना, तो GDP plus X minus M को हम क्या कह सकते हैं, ध्यान रखना क्या कह सकते हैं, कलर बदलता हूं मैं, क्या कह सकते हैं ये बताओ। तो GDP plus X minus M को हम ये कह सकते हैं GNP. देखो GDP plus X minus M क्या है, GNP, तो इसको हम कह सकते हैं GNP कह सकते हैं, इतना दूर को, इतना दूर को नहीं कह सकते हैं, GNP कह सकते हैं ना। तो GNP minus depreciation, depreciation, GNP minus depreciation equals to, equals to NNP कह सकते हैं, नहीं कह सकते हैं क्या, कह सकते हैं। लिख लो फॉर्मूला को और इसी तरीके से काटना, अगर नहीं याद रहे तो इस तरीके से क्रॉस करके ध्यान, ध्यान रखना, एग्जाम में भी ऐसे करोगे तो एकदम तुरंत ध्यान में रह जाएगा। तो ये आपके जीडीपी, NDP, NNP निकालने का फॉर्मूला है। अब बड़ा आसान है, रट्टा मारोगे ना तो फिर वो ठीक नहीं है, रट्टा नहीं मारो। पहले तो मैं आपको समझा दूंगा कि किस तरीके से टाटा और वोडाफोन करके, और उसके बाद वहां से अगर समझ में आ गया तो बहुत अच्छा है, क्योंकि मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। और उसके बाद, उसके बाद मैं दूसरे तरीके से समझा दिया कि देखो इससे भी आसान फॉर्मूला है कि भैया क्रॉस करके कर लो, कुछ नहीं है इसमें, कहां हम रट्टा मार रहे हैं, हमको तो समझ में नहीं आता कि मैं कहीं रट्टा मारा हूं इसमें, एकदम नहीं, बिल्कुल याद नहीं किया हूं, बस क्रॉस करके आपके सामने में और चेंज किया हूं कि किसको हमको चेंज करना है। यानी कि नेट को, ग्रॉस को नेट में बदलना है तो डिप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, और डोमेस्टिक को नेशनल में बदलना है तो माइनस एक्स माइनस एम, और एक्स माइनस एम क्या है, तो एक्स माइनस एम वही है जिसको लेकर के इतना सारा चर्चा किए, वोडाफोन यूके, वोडाफोन यूके वाला बात, ठीक है, और टाटा वाला बात।
ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा हमने आपको जीडीपी, GNP, NNP और NNP का दो फॉर्मूला यहाँ पे बता दिया। एएनपी का तीसरा फॉर्मूला भी है जो आप हमें निकाल के बताइए, जरा दिमाग लगाइए कि एक और फॉर्मूला बनेगा NNP का, वो क्या बनेगा, थोड़ा दिमाग लगाइए तो, ठीक है, थोड़ा दिमाग लगाइए इसी तरीके से, इसी तरीके से दिमाग लगाइए तो जैसे मैं दिमाग लगाया हूँ, ठीक है। तो ये फॉर्मूला था, इसको आप लिख लीजिएगा, रट्टा नहीं मारिएगा प्लीज, रट्टा नहीं मारना है, ठीक है ना, रट्टा नहीं मारना है, बस आप हमारे साथ बने रहिए, रट्टा मारने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। चलिए, तो फॉर्मूला यहां पर भी लिखा हुआ है, NDP बराबर जीडीपी माइनस डिप्रिसिएशन, GNP बराबर GDP plus X minus M income received from abroad, जो मैंने कहा कि बाहर से इनकम आता है, NNP के GDP plus X minus M minus depreciation, NNP बराबर GNP माइनस डिप्रिसिएशन, और एक और बनेगा, वही बात हम आपसे पूछे कि एक और क्या फॉर्मूला बनेगा वो बता दीजिए, और NNP is called national income, ये बात याद ध्यान में रखिएगा। तो एक और फॉर्मूला बनेगा, वो क्या बनेगा वो हम आपसे पूछे हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग पर कैपिटा इनकम के बारे में, प्रति व्यक्ति आय के बारे में अब आगे बढ़ते हैं। तो प्रति व्यक्ति आय क्या है, तो देखो प्रति व्यक्ति आय है ना, किसी भी देश के नेशनल इनकम को निकालने में एक बेहतरीन योगदान देता है पर कैपिटा इनकम। करना कुछ नहीं है, इसका फॉर्मूला बड़ा सिंपल है कि आपके जो नेशनल इनकम है यानी कि NNP है, नेशनल इनकम है, NNP है, उसमें से टोटल पॉपुलेशन को अगर हम डिवाइड कर दें, यहाँ पे लिखा है national income by total population, तो इससे क्या होगा, हमारा पर कैपिटा इनकम निकल जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा कि पर कैपिटा इनकम जो है ना एक सही फिगर देता है क्या, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलो कि हमारे देश में बिहार है, यूपी है और पूरा देश है, तो पूरा देश में आबादी है एक हज़ार, ठीक है, आबादी कितना है एक हज़ार, और देश में जो इनकम है वो क्या है दस हज़ार, मान के चलो इनकम है दस हज़ार, ठीक है, तो इसको काट दिए तो पर कैपिटा इनकम कितना हो गया दस रुपया, यानी कि हर व्यक्ति के जेबी में कितना है दस रुपया। ये यही कहना चाहता है, लेकिन क्या ये सच्चाई है? नहीं है। क्या सच्चाई है? सच्चाई ये है कि धीरू भाई अंबानी के पास दुनिया भर के पैसा है और एक गरीब के पास भूखा, मतलब सुबह में खाएगा और शाम में क्या खाएगा वो भी पता नहीं है। तो ये भी एक सच्चाई है जिसको आप अच्छे तरीके से जान रहे हैं। तो इस पॉइंट को भी अच्छे तरीके से आप देखिएगा कि पर कैपिटा इनकम जरूर नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के लिए एक बेहतर तरीका है या किसी भी देश के आय को, लेकिन ये बेहतर है इसके लेकर के हम बात नहीं कर सकते हैं ज़्यादा। किस लिए? क्योंकि कहीं ना कहीं एक असमानता को ये नहीं बताता है, है ना, जो खाई है अमीरी और गरीबी को ये नहीं बताता है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि India is world sixth largest economy है जीडीपी के द्वारा, और परचेजिंग पावर से कितना है, थर्ड लार्जेस्ट है। ये बात तो हमने आपको बताया था। चलिए ठीक है, अब देखते हैं कि प्रति व्यक्ति आय का क्या हिसाब है। तो 2018, 19, 19, 20, 20, 21 और 21, 22 ये है, और ये करंट प्राइस पे है, यानी कि वर्तमान मूल्य, जो प्रचलित मूल्य है, वर्तमान मूल्य। वर्तमान मूल्य का मतलब क्या होता है मालूम है? जो आपके बिस्किट का पैकेट खरीदते हैं उस पर जो कीमत लिखा रहता है वही वर्तमान मूल्य है। और कांस्टेंट प्राइस, इसका मतलब क्या होता है पता है? जो आधार वर्ष होता है वो कांस्टेंट प्राइस है, आधार वर्ष, आधार वर्ष यानी कि इस कांस्टेंट प्राइस में इन्फ्लेशन की जो एक आ, आ, प्रभाव है वो जुड़ा रहता है कि इन्फ्लेशन के वजह से करंट प्राइस ये है। मतलब कि अगर मान के चलो कि आधार वर्ष, अगर अभी आधार वर्ष दिया है 2011-12 और आप जानते हैं कि 2011-12 है और 20-21 को प्रपोज किया गया है, तो 2011-12 में अगर बिस्किट की कीमत पांच रुपया था तो पांच रुपया के आधार पे वो जोड़ा जाएगा। अभी नेशनल इनकम उसी तरीके से कैलकुलेट करते हैं, लेकिन वर्तमान में उस बिस्किट का कीमत हो गया सात रुपया, तो ये जो दो रुपया बढ़ रहा है ये क्या बढ़ रहा है? ये इन्फ्लेशन के वजह से बढ़ रहा है, ये महंगाई के वजह से बढ़ रहा है। तो इस वजह से इस महंगाई के इफेक्ट को आ, हटाने के लिए बेस ईयर का प्रयोग किया जाता है और बेस ईयर के आधार पर ही कैलकुलेट करते हैं। लेकिन वर्तमान कीमत पर अगर कैलकुलेट करें तो 2021-22 में जो हमारा पर कैपिटा इनकम है वो एक लाख पचास हजार तीन सौ छब्बीस है, ठीक है, per capita income per annum होता है, ठीक है ना। और कांस्टेंट प्राइस पे हमारा है तिरानवे हजार नौ सौ तिहत्तर। तो आप देख लीजिएगा कांस्टेंट प्राइस और पर करंट प्राइस में अंतर क्या है, इन्फ्लेशन का अंतर है, इन्फ्लेशन की वजह से प्राइस बढ़ जाता है, ठीक है। प्रति व्यक्ति आय है ये आपका भारत में, ये भारत के बारे में बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं नेशनल इनकम में। प्रति व्यक्ति आय देख लिए। अब हम बात करते हैं कि नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के क्या तरीके हैं। तो नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के तीन तरीके हैं मुख्य रूप से, एक है उत्पाद विधि, एक है आय विधि और एक है उपभोग विधि। जरा मैं इसको समझाऊं तो उत्पाद विधि का मतलब ये होता है कि जो हम तब से समझा रहे हैं, अंतिम वस्तुओं, जो अंतिम वस्तु और सेवाओं के कुल मूल्य को नेशनल इनकम कहा जाता है, ये प्रोडक्शन विधि, ठीक है। अंतिम वस्तु का जो वैल्यू है उसको जोड़ लेंगे। इनकम मेथड क्या है कि जितने भी काम करने वाले हैं, चाहे वो कंपनी के हैं चाहे कोई भी हो, उसका जो आय है, इनकम है, उसको हम एक साथ जोड़ लेते हैं तो वो इनकम मेथड हो जाता है। व्यय विधि क्या है या उपभोग विधि, जो भी खर्चा करते हैं, जो भी खर्च करते हैं तो उस खर्च को जोड़ लेते हैं और खर्च के बाद आप बचा भी लेते हैं ना, तो खर्च प्लस बचत इस दोनों को ऐड कर लेते हैं, चाहे वो व्यक्ति का हो चाहे कंपनी का हो, और उसके आधार पर जब निकालते हैं तो कंजम्पशन मेथड यानी एक्सपेंडिचर मेथड हो जाता है। तो ये तीन तरीके की मेथड है नेशनल इनकम को इंक्लूड कैलकुलेट करने का। उत्पाद विधि के ऊपर में इतना सारा चर्चा की है, तब से समय वहीं जा रहा है। तो उत्पाद विधि यानी फाइनल गुड्स को जोड़ लेते हैं और सर्विसेज को, आय विधि आपकी इनकम को जोड़ लेते हैं जितने भी इनकम है, और उपभोग विधि जो भी खर्च करते हैं और खर्च करने के बाद जो बचत करते हैं उस दोनों को ऐड करके हम लोग यहाँ पे उपभोग विधि को निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए एक और पॉइंट है डिस्पोजेबल इनकम। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देते हैं व्यय योग्य आय, यानी कि वैसा इनकम जो आप खर्च कर सके। तो इस इनकम में सिंपल है, अगर आपका इनकम इनकम टैक्स के दायरे में आता है तो जो इनकम टैक्स आप पे करेंगे उसके बाद जो पैसा बचेगा वही आप खर्च कर पाएंगे। वही बात है, सालाना आय माइनस प्रत्यक्ष कर, इसमें कोई बात ही नहीं है। आपने इनकम किया अगर दो लाख और वो अगर इनकम टैक्स के दायरे में नहीं आता है तो फिर प्रत्यक्ष कर जीरो हो जाएगा, तो दो लाख आपके व्यय होगा हो गया। लेकिन अगर आपने इनकम किया दस लाख तो प्रत्यक्ष कर के अंदर में आ जाता है, और दस लाख में अगर दस परसेंट या बीस परसेंट के हिसाब से भी, बारह परसेंट के हिसाब से भी कटा तो उसको आप माइनस कर लीजिए, वो आपका माइनस करने के बाद जो होगा वो सालाना इनकम यानी खर्च करने का इनकम हो गया। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। डिस्पोजल इनकम क्या होता है, सालाना आय में से प्रत्यक्ष कर को घटा देते हैं, यानी आपका जो एनुअल आय है उनमें से जो डायरेक्ट टैक्स होता है अगर आप पे करते हैं तो माइनस करेंगे, वही तो खर्चा वाला होगा। अरे सिंपल बात है बेटा, खर्चा वाला आय कौन होगा, टैक्स पे करने के बाद। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब पॉइंट यहां पर यह है कि क्या क्या नेशनल इनकम में इंक्लूड होता है और क्या क्या नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होता है। और ये बात हम बताते हुए चले तो उस समय भी आप यहां पे समझिएगा। किराया नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा, रेंट, मजदूरी नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा, बोनस नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा, ब्याज नेशनल इनकम इनकम में इंक्लूड होगा, लाभ होगा, ठीक है, अंतिम वस्तु होगा, माल नहीं वस्तु होगा, विदेशों में भारतीय नागरिक द्वारा उत्पादित वस्तु जो हम आपको समझाए टाटा किस तरीके से, तो वो होगा। कौन नहीं होगा नेशनल इनकम में, किसको इंक्लूड नहीं करेंगे, मध्य वस्तु यानी कि आटा, आटा जो मैंने बताया वो मध्य वस्तु है तो उसको इंक्लूड नहीं करेंगे। दूसरे वाले फॉर्मूला में मध्य वस्तु, ठीक है। पुराने वस्तु जो पिछले साल का वस्तु है नए साल में इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है, सिंपल। घर की महिलाओं की सेवा, ये बात मैंने बताया है, डोमेस्टिक सर्विसेज मैंने बताया, रोटी बनाने के लिए जो मम्मी है या बहन है या अगर शादी हो गई तो वाइफ है, या आप खुद बनाते हैं या कोई बनाता है तो उसको हम नहीं इंक्लूड करते हैं, तो उनको नहीं इंक्लूड करते हैं, ठीक है। लाभांश, लाभ इंक्लूड कर दिए हो तो लाभांश इंक्लूड नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि लाभांश क्या होता है, लाभ का ही अंश होता है। तो लाभ जब सौ रुपया इंक्लूड कर ही लिए हो तो इसका अंश दस दस रुपया में दस लोगों में बटा है, उसको आप थोड़ी इंक्लूड करोगे। तो लाभ इंक्लूड हो गया तो लाभांश इंक्लूड नहीं होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ। घरेलू सेवाएं, वही घरेलू सेवाएं बात कर लिए। हस्तांतरण भुगतान इंक्लूड नहीं होगा, ये क्या होता है मैं आपको समझाऊंगा थोड़ा सा। दान, अगर कोई दान आप रिसीव करते हैं या देते हैं वो इंक्लूड नहीं होगा। विदेशों से उपहार, उपहार कोई देते लेते हैं वो नहीं होगा। और वित्तीय परिसंपत्तियों की बिक्री, माना यह जाता है कि वित्तीय संपत्तियों की जो बिक्री होती है वो सिर्फ हस्तांतरण होता है, यानी कि मालिकाना हक का परिवर्तन होता है। मेरे जगह से मेरे पिता के पास चला गया, वास्तव में उस बिक्री की कीमत यानी कि उस कीमत में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इस वजह से इसको इंक्लूड नहीं किया जाता है। लेकिन अगर उस परिसंपत्ति आपके पास पड़ा हुआ है और उसकी वैल्यू इंक्रीज हो गया तो इसको कैपिटल गेन कहते हैं, और जब कैपिटल गेन होगा तो वो डायरेक्ट इनकम है आपका और वो इंक्लूड हो जाएगा। तो चूंकि वो तो लाभ हो गया ना, कैपिटल गेन हो गया तो वो क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया।
ठीक है, वो प्रॉफिट हो गया। लेकिन अगर बेच खरीद कर रहे हैं तो ये माना जाता है कि परिसंपत्ति जो है ना एक नाम से दूसरे नाम पे क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है, उसमें कहीं कोई इनकम वाली बात नहीं है, तो इसलिए बिक्री को ऐड नहीं करते हैं नेशनल इनकम में। ठीक है, अब ट्रांसफर जो पेमेंट है यानी हस्तांतरण भुगतान, जिसको हम ट्रांसफर पेमेंट बोले, ट्रांसफर पेमेंट, ये मुझे आपको समझाना है अभी। तो यहाँ पे मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यही बात हम करते हुए आए हैं, चाहे मिडिल गुड की बात कर लिए, आटा की बात कर लिए, चाहे ओल्ड गुड पुराने वस्तु की बात करें, सर्विसेज ऑफ वाइफ हाउस वाइफ वगैरह सबकी बात हम लोगों ने कर लिया। ठीक है, तो ये इंक्लूड नहीं होगा और इंक्लूड ये सारे होंगे नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हुए। ठीक है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट है ट्रांसफर पेमेंट के बारे में कि ट्रांसफर पेमेंट में क्या होता है। तो देखो ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है। ट्रांसफर पेमेंट एक ऐसा पेमेंट होता है जिसके बदले में किसी प्रकार की सेवा या कोई वस्तु प्राप्त नहीं होती है, यानी कि कोई भी ऐसा भुगतान जिसके रिटर्न में हमें कुछ प्राप्त नहीं हो वो ट्रांसफर पेमेंट है। एग्जाम्पल के तौर पे पेंशन, ओल्ड एज पेंशन। अगर हम पेंशन, चाहे कोई भी पेंशन हो, अगर हम पेंशन देते हैं तो पेंशन उसके पूर्व में किए गए काम के उपहार स्वरूप अभी गवर्नमेंट दे रहा है, तो इसका मतलब है कि वो उससे हमको कोई लाभ नहीं है, बस उसको हम दे रहे हैं, तो लाभ नहीं है तो पेंशन जो है ना नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा और ये एक तरीके का ट्रांसफर पेमेंट है। तो यहाँ पे लिख रहा मैंने पेंशन लिखा है ना, पेंशन, ठीक है। चलो आगे, अगला पॉइंट यहाँ यह है कि अगर कोई आपको ट्रांसफर पेमेंट में हम लोग बात करेंगे अनएम्प्लॉयमेंट कंपनसेशन, अगर कोई बेरोजगार है और उसको कोई पैसा दिया जा रहा है तो उसके बदले में उससे हम कोई सेवा नहीं ले रहे हैं, तो ये भी यहाँ पे ट्रांसफर पेमेंट हो गया। सब्सिडी, अगर किसान को हम सब्सिडी दे रहे हैं तो इससे हमें कोई सेवा नहीं ले रहे हैं, किसान से पैसा दे रहे हैं लेकिन सेवा तो नहीं ले रहे हैं ना, तो सेवा नहीं ले रहे हैं डायरेक्टली, किसी तरह का कोई लाभ सरकार को किसान से डायरेक्टली नहीं हो पा रहा है या किसी को भी सब्सिडी देने से, तो वो सब्सिडी ट्रांसफर पेमेंट है और नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा। और आप जानते हैं कि हमारे देश में सब्सिडी बहुत बड़ा है, ठीक है। ठीक उसी तरीके से सोशल सिक्योरिटी, सोशल सिक्योरिटी का मतलब किसी का घर बनवा दिए, अगर किसी गरीब को इंदिरा आवास में हम घर बनवा दिए तो वो ट्रांसफर पेमेंट है, उसके बदले उससे हम कोई सेवा नहीं लेते। सरकार कहती है कि आकर के हमारे फैक्ट्री में खट जाओ, तुमको हम घर बना दिए, नहीं कहते ना, वो तो पैसा दे देती है, तो वो सोशल सिक्योरिटी ट्रांसफर पेमेंट है। तो ऐसा हर पेमेंट जिसके बदले में गवर्नमेंट या कोई भी आपसे कोई सेवा ना ले या आपसे कोई वस्तु ना ले, वो ट्रांसफर पेमेंट है और इसे नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करेंगे, चाहे वो पेंशन हो, चाहे वो घर के लिए दिया गया पैसा हो, चाहे आप स्टूडेंट के लिए स्कॉलरशिप दिया जा रहा हो या फिर सब्सिडी दिया जा रहा हो, कोई भी हो, ठीक है।
समझ में आ गया? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एक सीएसओ है, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस, अभी नाम इसका चेंज हो गया, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस हो गया है, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में बना था और जब बना था इसका नाम था सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना। तो हेड ऑफिस न्यू दिल्ली है। अब इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है वो है कि ये नेशनल इनकम को क्या करती है, कैलकुलेट करती है। यानी कि अभी आपके देश में अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि राष्ट्रीय आय को कौन कैलकुलेट करता है, तो आपको टिक करना होगा सीएसओ कैलकुलेट करती है, सीएसओ, ठीक है। दूसरा है एनएसएसओ। एनएसएसओ क्या है? नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस 1950 में बना था, ठीक है। ये कैलकुलेट करती है एक्यूमुलेट डाटा का, अनऑर्गेनाइज सेक्टर से ये डेटा को लेती है। अनऑर्गेनाइज मतलब असंगठित, जैसे कृषि असंगठित क्षेत्र है, या आ, कोई बुद्ध बाजार बोलते हैं या मंगल बाजार बोलते हैं, ये असंगठित क्षेत्र है जिसको आ, है ना क्या बोलते हैं, छोटे आ, हमारे यहाँ पेठिया बोलते हैं या बाजार बोल लेते हैं, छोटा सा जो असंगठित बाजार होती है वो, ठीक है। तो वहाँ से जो डाटा लेके आते हैं एनएसएसओ, ठीक है। चलो, तो ये सीएसओ और एनएसएसओ की बात हम लोगों ने कर लिया और ट्रांसफर पेमेंट भी आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे हम लोग चीज़ों को रोकते हैं, यानी कि नेशनल इनकम को यहाँ पे हम रोकते हैं। हमने नेशनल इनकम के बारे में पूरी बात किया है आज, और उसको आप देखिएगा, क्वेश्चन बनाइएगा एग्जाम का, आपको समझ में आया कि नहीं आया, आई होप बिल्कुल समझ में आया होगा, तो उस पर हमें आप कमेंट भी करेंगे। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो हमने नेशनल इनकम से आपको कवर किया है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो thank you, thank you very much.